power of compounding के बारे में तो आपने कहीं ना कहीं से सुना ही होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि नेगेटिव कंपाउंडिंग क्या होता है और आप इससे कैसे बच सकते हैं? कंपाउंडिंग को यूज़ करके वेल्थ क्रिएशन आप कर सकते हैं, जिसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा समय के लिए अपने पैसे को इन्वेस्ट करना पड़ता है। लेकिन उसके लिए ये भी ज़रूरी है कि आप समझें कि नेगेटिव कंपाउंडिंग क्या होता है। इसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि फॉर एग्जाम्पल आपने अपने पोर्टफोलियो में दो फंड डाले हैं, जिसमें से एक में आपको एनुअली 20 परसेंट रिटर्न मिलता है और दूसरे में आपको 15 परसेंट नेगेटिव रिटर्न मिलता है। तो आपका जो नेट रिटर्न होगा वो 5 परसेंट होगा, यानी कि आपका इसमें लॉस हुआ है। तो इससे बचने के लिए आप क्या कर सकते हैं? सबसे पहला तो ये कि जो भी फंड्स आपके पोर्टफोलियो को वीक कर रहे हैं आप उनसे एग्जिट कर दें। ये ना सोचें कि अभी आपको लॉस है तो हो सकता है गेन हो जाए, आप ये सोच हटा दें और एग्जिट कर दें। दूसरा कि आप पैटर्न्स को नोटिस करें। अगर आपको लगता है कि कोई बार-बार आपको फंड लॉस में ले जा रहा है तो आप वहाँ से एग्जिट कर दें। तीसरा कि इधर-उधर की बातें सुन के आप कभी भी फंड्स में इन्वेस्ट ना करें। और चौथा ये कि अगर आपको किसी फंड के बारे में कोई नॉलेज नहीं है तो उसमें रिस्क लेकर अपने पैसे ना लगाएं। इससे बेटर आप एक एडवाइज़र को कंसल्ट करें।